अलो डिफाइन सोल्स, चलिए, यहाँ पर देखते हैं कि अपकी लव लाइफ में ब्लॉकजस को हील करने के लिए जो भी ब्राभलम आ रहे है आपको क्या करना है इससे अगर बाहर आना चाहते हो लव लाइफ में अपनेस जाते हो तो आपको क्या करना है देखिए जो भी blockages होते है न वो हमारे खुद के कारण ही होते है हमें खुद में कुछ changes ने कर आनी होती है हमें कुछ lessons देने के लिए ये blockages create होते है या फिर हमारे life में problems आते है तो चलिए आज मैं वही चिक करना चाहूंगी कि क्या lessons आपके लिए आगे wait करा है divine क्या चाहते है आपसे करवाना क्या lessons आपको लेना चाहिए ताकि आपके लफ लाइफ की blockages हीड हो the magician 10 of swords six of pentacles king of pentacles तो यहाँ पर ना आपके life में changes तो जरूर आएगी changes तो होना है fresh beginning होना है सब कुछ होना है लेकिन यहाँ पर आपके energies में fluctuation बहुत सादा हो रही है मतलब कभी तो आप बहुत सादा believe करते हो कि आपकी love life में positive changes आएगी आप खुश होंगे और कभी एकदम से आप lower vibration में चले जाती हो जो negative side से आप उस पर focus करने लगते हो तो energies में यहाँ पर आपको balance लेकर आनी है balance कहीं आपर card है आपको अपने आपको balance में लेकर आनी है और यहाँ पर आपको ना थोड़ा अपनी love life से अपनी focus को हटवानी है और अपनी financial life में focus करनी है ज़्यादा आप जहां पर कुछ दे सकते हो वहाँ पर आपको focus करनी है आप में भी बहुत ज़्यादा abilities है आप में बहुत कुछ कर सकते हो अपनी life में तो divine अभी चाहते है कि आप अपने जो special abilities है उसके द्वारा दूसरों की help करो मदद करो ऐसे आपकी love life heal हो जाएगी और divine चाहते है कि आप अपनी financial life में बहुत साथा grow करो abundant हो जाओ आप बहुत कुछ earn करो name, fame, money इन सब में आप proper grow करो इन सब areas में भी आप focus करो grow करो stable हो जाओ और साथ में आप social work करो दूसरों के लिए कुछ करो लोग, समान society के लिए आप कुछ करो तब ही आपकी love life यहाँ पर heal होगी आपकी life में powerful shift आएगी ओके